येस गुड मॉर्निंग स्टुडेंट ऑफ क्लास सेवेंग हम टेंस पढ़ रहे थे हैं चैप्टर इंग्लिश ग्रामर का जिसमें मैं आपको सिंपल प्रेजेंट टेंस समझा दिया था और मैं आपको कहा था कि टेंस जो है वो हम नोड्स के रूप में पढ़ेंगे तो हमें ज़्यादा असानी रहती है क्योंकि टेंस के स्टेंस पस्टेंस फ्यूचर टेंस उन सबके भी पर्टिकुलर 4-4 है स्यम्य प्रेजेंट तेंस, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. उसी तरह past के भी है, उसे तरह future के भी है. और अब हर जो उसका टाइप से हर काइन का भी अलग-अलग sentence है. जैसे simple present tense है तो वो भी four kind में होगा. affirmative में, negative में, interrogative में, और interrogative में. तो हम एक ही sentence को कितने अलग-अलग तरह के से change कर सकते हैं. तो इस में इस वीडियो में मैं आपको present tense लगबग complete करवा दूँगी present tense को हम पढ़ रहा है present continuous tense जो हमको पढ़ना है उसमें देखो तीन helping verb होती है हर tense की अलग-अलग helping verb होती है और वो भी अलग-अलग pronoun के हिसाब से होती है तो present continuous tense की helping verb है ease, m, r तो ease आती है he, she, it और singular के साथ में एक वचन और he, she, it r आएगा plural और we, you दे के साथ और m आएगा only i के साथ और इसमें verb की first form को ing लगती है आपकी book में बहुत सारी verbs दी वी है उसमें देखना आप three forms दी वी और साथ में ing form भी दी वी है verbs को पूरी जो form से आपको learn करनी बहुत ज़रूरी है जैसे कि teach की form form, teach ये first form है तो teach को हमने ing लगाया तो बन गया teaching go first form है उसको ing लगाया तो going appear first form है उसको लगाया ing तो appearing ओके, तो subject आएगा सबसे पहले उसके बाद में ease, am, r और फिर verb की first form को ing ये किसमें होगा positive sentence मतलब वो ही जो हम affirmative, assertive ये जो हम कहते है न, ये सारे एक ही चीज़ है positive मतलब जिसमें not नहीं है फिर negative में क्या आएगा, not आएगा और not हमेशा helping verb के साथ में आता है तो helping verb के बाद लगेगा not सबसे पहले subject आएगा फिर helping verb, फिर not और उसके बाद में verb की first form को ing देखो आप एक sentence को पढ़ो जैसे the teacher is teaching a lesson उसका negative क्या होगा the teacher is not teaching a lesson और उसका interrogative क्या होगा is the teacher teaching a lesson इसमें helping verb पहले आजाएगी interrogative में फिर subject, फिर verb की first form को ing एक ही sentence को ध्यान से देखो आपको फर्क समझ में आ जाएगा I am going to agra I am not going to agra फिर am I going to agra और इसका अगर interrogative negative होता तो क्या करते हम am I not going to agra यह देखो interrogative यहापे दिया हुआ है am I not going to agra और only interrogative है तो am I going to agra जैसे first में दिया हुआ is the teacher teaching a lesson इसमें not नहीं आया हुआ है तो यह only interrogative है और इसको interrogative negative करेंगे तो क्या होगा is the teacher not teaching a lesson ठीक है not लगाना है subject के बाद में जैसे कि am helping work हो गई I subject हो गया उसके बाद not लगाया not कहा लगाना यह भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको तो यह हो गया आपका present continuous tense उसके बाद में है present perfect tense present perfect tense के दो helping work होते हैं है और हैज कौनसे helping उसके दो हैव और हैज हैव आएगा plural के साथ में I, we, you, they और सारे जो plural है उन सब के साथ में आएगा हैव ही, शी, इट और सारे singular के साथ में आएगा हैज ठीक है तो वर्ब के उसमें आएगी third form कौनसी form आएगी present perfect tense में third form और अब हम पढ़ेंगे present perfect continuous tense देखो यह present perfect tense आगया है यहाँ पर Priya has stolen इसने subject Priya है has आएगा क्योंकि यह singular है किसी का नाम होता है कोई person तो singular में आएगा फिर has आएगा और वर्ब की third form take की third form taken Priya has not taken her breakfast इसने भी has के बाद में not लगया helping work के बाद not और इसका integrative बनेगा तो has Priya taken her breakfast समझ में आ रहा है फर्ग आपको और अगर इसका बनाना integrative negative तो क्या बनेगा has Priya not taken her breakfast आप ऐसे sentence ले लो कोई भी एक और उन सब को इसमें बना बना के देखो practice करो आप जो जो tense में आपको पढ़ा दी है जैसे present tense आपका लगबग पूरा होगी आप इस वीडियो में और पिछले वाला वीडियो तो आप sentence लो और उसको integrative, negative affirmative, negative इसमें बना बना के देखो आप ताकि आपकी बहुत अच्छी practice होगी tense की उसके बाद आपको एक दिसा इस पर जानना है अब आप देखिए present perfect continuous tense क्या होता है उसमें आएगा scenes और four का use आता है ठीक है अब देखो जब fix time दिया हुआ है तो वहाँ पर आता है scenes और बहुत fix time नहीं दिया हुआ है तो वहाँ पर आएगा four ठीक है four many years बहुत समय से four five years अब साल sun का नाम नहीं दिया हुआ है कौन से साल से तो यहाँ पर four five years आएगा last में कि मैं इतने समय से ये करता आ रहा हूँ present perfect का मतलब क्या होता है present perfect continuous मतलब मैं इतने समय से ये करता आ रहा हूँ मैं सुबह से पढ़ाई कर रही हूँ मैं अभी मैं चार घंटों से टीवी देख रही हूँ ऐसे ठीक है तो have और has के साथ में उसमें been लगेगा क्या लगेगा be double in been एक नई चीज़ इसमें add हो जाएगी और जब not लगाना है तो been और have या has के बीच में not आएगा जैसे आप ये नहीं कर पाओगे have been not नहीं have not been has not been ऐसे और integrative में have you been और have you not been उसमें subject के बाद not लगेगा इन कुछ rules को आपको अच्छी तरह समझना पढ़ेगा आप अभी अपना ये जो pages में आपको बता रहे हैं उसको आप पढ़ोगे सारी पूरी जो भी आपको दिया हुआ है topic वो सारे पढ़ो आप और sentence अपने मन से कोई भी sentence लेके उसकी practice करो तब आपको ये जो present tense मैंने समझा ये पूरा समझ मा जाएगा present tense के मैंने आपको simple present tense present continuous tense present perfect tense और present perfect continuous tense से चारों समझा दिये और उनके सबके अलग-अलग चार टाइपस भी बता दिये तो आपको उससरी वापिस पढ़के उसको खूब अच्छी तरह practice करनी है